हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 Android mobile phone से आप अपने मोबाइल फ़ोन के ना safe mode को आप कैसे हटा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, जब भी आप देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन पर अगर कभी भी safe mode अगर लग जाता है ना, तो हमारे फ़ोन के नीचे की साइड यहाँ पे ये safe mode लिखा हुआ आता है, ठीक है। देखिए अगर safe mode अगर हमारे फ़ोन में चालू हो जाता है तो इससे होता क्या है, देखिए हमारे फ़ोन में जितना ही थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होते हैं ना, जो कि हम प्ले स्टोर से जितने भी डाउनलोड या इंस्टॉल करते हैं, तो वो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन हमारे यहाँ पे काम नहीं करते। जैसे देखिए शेयर चैट है, इसे मैं टैप करूँगा ओपन करने ओपन करने के लिए तो ओपन नहीं होता, डिसेबल हो रखा है, ठीक है। और अ, हमारे जो कुछ ऐप्स होते हैं जो काम करते हैं, जो कि हमारे मोबाइल फ़ोन में प्री इंस्टॉल होते हैं, जो कि पहले से इंस्टॉल जो हुए रहते हैं ऐप्स, वही सिर्फ काम करते हैं, बाकी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन ऐप्स काम नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो देखिए अब मैं आपको ये बताता हूँ कि safe mode को हटाने के लिए आपको करना क्या है। आपके मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन होता है, इस पावर बटन को आपको ना उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, ठीक है। तो आपका इस तरीके से पेज आएगा। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन एक बार टैप करना है, तो आपका ये इस तरीके से पेज आएगा। अब आपको इसमें ना रीस्टार्ट का ऑप्शन दोबारा टैप करना है। यहाँ पे लिखा हुआ अभी है नीचे tap again to restart your phone, ठीक है। इसे दोबारा टैप करना है रीस्टार्ट पे। तो इससे क्या होगा कि आपका फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक खास बात बताता हूँ कि जब भी आपका फ़ोन जो है रीस्टार्ट होने लगता है ना, तो आपको इस बीच में अपने मोबाइल फ़ोन का कोई सा भी बटन आपको दबाना नहीं है, ठीक है, जब तक आपका फ़ोन पूरी तरीके से रीस्टार्ट नहीं हो जाता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, हमारा फ़ोन जो है यहाँ पे रीस्टार्ट हो चुका है और देखिए हमारे जो भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है वो भी यहाँ पे शो हो रहे हैं, ठीक है ना। और यहाँ से हमारे फ़ोन के नीचे जो safe mode यहाँ पे लिखा हुआ था, अब यहाँ से safe mode भी हट चुका है, यानी कि रिमूव हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने Samsung Galaxy S twenty four Android mobile phone से आप अपने मोबाइल फ़ोन के safe mode को आप इस तरीके से हटा सकते हैं, ठीक है।